हेलो गुड मॉर्निंग साथियों, मैं यहाँ पे Garud Prakashan के द्वारा यूट्यूब चैनल पर आपके लिए Chemistry की क्लासें निःशुल्क उपलब्ध कराएंगे। हम यहाँ पे जो एफएसओ से रिलेटेड जो भी Chemistry की Chemistry से रिलेटेड जो भी सिलेबस होगा हम आपको यहाँ पे पूरा कंप्लीट करवाएंगे और जिसपे है जो कि आपका ऑब्जेक्टिव और सब क्लियर होगा। मैं यहाँ पे Suthar sir MSc chemistry NET JRF clear हूँ और गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी हूँ और आपके लिए एक एफएसओ की भर्ती के लिए एक Chemistry में निःशुल्क चीज़ें लेके आ रहा हूँ। मैं यहाँ पे ना इलेवन ट्वेल्थ और नीट की तैयारी करा तो 10 से 12 साल हो गए और इसमें जो मैंने सोचा कि एफएसओ में Chemistry में जो भी रिक्वायरमेंट होती है तो बच्चों को निःशुल्क कैसे उपलब्ध कराई जा सके वो देखते हैं। तो फिर मैंने सोचा कि चलो आपके लिए निःशुल्क और आपके लिए Chemistry का एक बड़ा ही धमाकेदार प्रोग्राम कैसे लेके आ सके वो देख रहे हैं। अब इसके लिए हमें जो कि प्रयासरत है, आपका बस थोड़ा सा सहयोग चाहिए और उसमें जो कि आप भी सहयोग दें और हम आपको धमाकेदार सहयोग देंगे जिससे आप ये Chemistry में कुछ भी छोटी से छोटी चीज़ सीख पाओगे और कोई भी प्रॉब्लम रहेगी नहीं। अगर रहती है तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, हम उसकी भी उस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करेंगे। कोई भी बुक कोई सा भी क्वेश्चन आप आराम से पूछ सकते हैं। अब है जो कि एफ एस ओ से रिलेटेड अपन Chemistry का फर्स्ट पार्ट शुरू करेंगे, इसके बाद अपन साइंस का भी जो रिलेटेड पार्ट है सारा करेंगे अपन। और अगर इस चैनल में बने रहोगे तो उसके बाद आपको कोई भी तरह की दूसरी तरह की कोई भी किताब या कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। Chemistry में है जो कि आपको पहले अपन देखेंगे फर्स्ट चैप्टर देखेंगे Camical Bonding, जिसमें बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं, पता नहीं सोचते हैं कि कैसे किया जाए, क्या होगा क्या नहीं होगा, वो देखते हैं अपन। देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें। Camical Bonding, अब बच्चे सोचते हैं कि ये Camical Bonding है क्या। जो Chemistry से रिलेटेड है उनको तो थोड़ा सा पता है, जो Chemistry से रिलेटेड नहीं है, नॉन Chemistry है या जो जो नॉन केम जो साइंस से रिलेटेड या जो Chemistry से रिलेटेड फील्ड के नहीं है, उनको एग्रीकल्चर में है, जो माइक्रोबायोलॉजी से रिलेटेड है उसको ये Chemistry में थोड़ी सी दिक्कत आती है। उसको अपन कैसे इजी किया जा सके, कैसे देख सकते हैं वो देखते हैं। और कुछ Chemistry के जो बंदे हैं उनके भी छोटी छोटी जो भी कॉन्सेप्ट होंगे वो भी अपन यहाँ पे देखेंगे। Camical Bonding जो भी फर्स्ट Chemistry में फर्स्ट टॉपिक यही है Camical Bonding, उसको देखते हैं अपन होता क्या है। अब कोई भी एटम है, कोई भी एटम है वो रिएक्शन बॉन्ड किया ही क्यों, करना ही क्यों पड़ा उसको? क्योंकि ये एटम चाहता है स्टेबल होना, स्टेबल होना। कोई भी इंसान है स्टेबल होना चाहता है, वैसे ही कोई भी एटम स्टेबल होना चाहता है और वो स्टेबल होने के लिए क्या करता है, अपनी जदोजहद करता है, जैसे इंसान जदोजहद करता है। वो एटम स्टेबल होने के लिए फिर क्या करेगा, अपना ऑक्टेट, ऑक्टेट या कहते हैं जिसके अष्टक पूरा करेगा। अष्टक पूरा करने के लिए ही वो क्रिया करेगा और उसके लिए ही वो रासायनिक बंध बनाएगा। अब ये रासायनिक बंध बनाने के बाद वो स्टेबल हो जाएगा, उसके बाद उसकी क्रियाशीलता थोड़ी कम हो जाएगी। और अगर वो स्टेबल है, जैसे कि हीलियम, नियॉन, ऐसे एलिमेंट होते हैं जो उत्कृष्ट गैस होते हैं, निष्क्रिय गैस होते हैं, इनके अष्टक पूरा होता है। और अगर अष्टक पूरा है तो वो रिएक्शन करते नहीं है इनको, इसलिए इसको नॉन रिएक्टिव या अक्रिय गैसें भी कहते हैं, अक्रिय गैस भी कहते हैं, क्योंकि ये क्रिया करते ही नहीं है। क्यों नहीं करते? क्योंकि इनको जरूरत ही नहीं है। अष्टक पूरा है, स्टेबिलिटी आई हुई है। अपन कुछ भी काम करते हैं, जैसे अपन है, अपन कुछ भी काम इसलिए करते हैं क्योंकि अपने को स्टेबल होना है, और स्टेबल होने के बाद सोचते हैं अब थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं। वैसे एलिमेंट कोई भी होगा, तत्व कोई भी होगा, वो रिएक्शन करेगा, रिएक्शन करने के बाद अष्टक पूरा करके स्टेबल होना चाहता है। स्टेबल होने के लिए वो रिएक्शन करता है। अब अपन देखते हैं कि बॉन्ड, कोई भी एटम बॉन्ड कितने टाइप के बनाता है वो देखते हैं। अब देखो बॉन्ड या बंध कोई भी है जो कि बंध कितने प्रकार का बनाता है, उसके बाद पहले अपन टाइप देख लेते हैं, फिर उसके बाद अपन देखेंगे ये कोई भी बॉन्ड है वो कैसे बना, क्यों बना, क्या क्या प्रॉपर्टी रही वो। अपन देखते हैं कि बॉन्ड कितने प्रकार का बनाता है। पहले तो बॉन्ड आता है सहसंयोजक बंध, सहसंयोजक बंध जिसको कहते हैं covalent bond, covalent bond. Normally ये बॉन्ड ज़्यादा पाया जाता है। ये है जो कि इलेक्ट्रॉन के, इलेक्ट्रॉन के साझा करने से बनता है, इलेक्ट्रॉन के साझा करने से बनता है। इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा और अष्टक पूरा करेगा। दूसरे टाइप का बॉन्ड होता है आयनिक बॉन्ड, आयनिक बंध ये है जो कि सबसे मजबूत बंध होता है, सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड कहता है। उसके बाद तीसरा बॉन्ड देख सकते हैं अपन, उपसहसंयोजक बंध, उपसहसंयोजक बंध। और उसके बाद अपन देख सकते हैं हाइड्रोजन बंध, इसका भी बड़े क्वेश्चन आते हैं और इसमें जब भी क्वेश्चन आते हैं बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत कर देते हैं, पता नहीं क्यों, क्योंकि इसमें थोड़ी सी चीज़ें को ध्यान रखना है और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अपन आसानी से कर सकते हैं। एक कई बार अपन थोड़ा सा वीक बॉन्ड देखने के लिए मिलता है अपने को वांडरवाल बंध, इसका भी कई बार अपने को जिक्र देखने को मिलता है, वांडरवाल फोर्स, वांडरवाल बंध। ये नॉर्मली पांच टाइप के बॉन्ड होता है, इसके अपन स्टडी करेंगे कि ये बॉन्ड कैसे बनते हैं, क्या करते हैं। इनमें है जो कि सहसंयोजक बंध ज़्यादा पाया जाता है। ऑर्गेनिक Chemistry में जो भी कंपाउंड होता है वो नॉर्मली सहसंयोजक बंध बनाता है। फिर उसके बाद आयनिक बॉन्ड हो गया, आयनिक बंध हो गया जो कि मजबूत होता है। उपसहसंयोजक बंध हो गया, उपसहसंयोजक बंध हमेशा सहसंयोजक बंध बनने के बाद बनता है, सहसंयोजक बंध बनने के बाद बनते हैं, बनने के बाद बनते हैं। और हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में अपन थोड़ा सा डिस्क्राइब स्टडी करेंगे, देखेंगे, बाद में बात करेंगे। और वांडरवाल बंध होता है जो कि बहुत ही वीक बंध होते हैं, बहुत ही अट्रैक्टिव खाली फोर्स होते हैं बस, और वीक बॉन्ड बॉन्ड होता है, इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग नहीं होती। अपन अब देखते हैं कि बॉन्ड, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं कि बॉन्ड बना तो बना ही क्यों, कैसे हुआ, क्यों हुआ। इसके लिए अपने को एक तो चीज़ होती है कि एक से लेके बीस तक तत्व जो होते हैं वो याद रखने होते हैं। एक से बीस तक तत्व, जैसे hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium. General कुछ भी बॉन्ड या कुछ भी अष्टक को समझने के लिए ये बीस अगर तत्व अपने को याद है तो अपन थोड़ा सा समझ सकते हैं कि ये बॉन्ड कैसे बना, क्यों बना, क्या हुआ। <coughs> सॉरी, इसके लिए क्या होता है, जैसे कोई भी एक एटम है, एटम के नाभिक में होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। वो अपने को पता ही है, साइंस में अपना नाइन टेंथ में भी पढ़ा है। लेकिन ये इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं के, एल, एम, एन सेल में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। अब इसमें बात यह आती है कि के में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, दो, आठ, अठारह और बत्तीस। अब बच्चे रटते हैं दो आठ अठारह बत्तीस, दो आठ अठारह बत्तीस, दो आठ अठारह बत्तीस, कुछ भी याद रखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि के, के क्या है, कोस। कितने नंबर कोस है, एन बराबर एक। इसके लिए इलेक्ट्रॉन चाहिए तो एक टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला आता है, इसको फॉलो करो। के के लिए, एल के लिए, एम के लिए इलेक्ट्रॉन अपन आराम से ही देख सकते हैं। एन की वैल्यू वन पुट की, वन का स्क्वायर किया, वन हो गया, और टू से गुणा की, ये हो गए दो। एल कोस बात की, इसमें n is equal to two, two N square का फॉर्मूला लगाना है। टू एन की जगह यहाँ पे टू रख दो तो टू का स्क्वायर फोर होता है, फोर को टू से गुणा की ये एट हो गए। ऐसे के के इलेक्ट्रॉन हो गए, एल के इलेक्ट्रॉन हो गए, एम के इलेक्ट्रॉन देखेंगे तो टू एन है जो कि यहाँ पे तीन रख देंगे तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, नाइन का स्क्वायर नाइन को दो से गुणा करेंगे अट्ठारह हो गए, तो दो आठ अट्ठारह। इस अट्ठारह को आठ प्लस दस में तोड़ दिया जाता है, क्योंकि ये तो एस और पी के इलेक्ट्रॉन हो गए और ये डी के इलेक्ट्रॉन हो गए। नॉर्मली एस और पी में तोड़ दिया जाता है, रख लिया जाता है, जिससे पता रहता है। एन होता है उसमें दो, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह इंटू दो बत्तीस, इसको है जो कि आठ दस और चौदह में तोड़ दिया जाता है, जिससे अपने को याद रहता है कि इसमें क्या है, एस पी के इलेक्ट्रॉन है अष्टक के, ये डी के इलेक्ट्रॉन है, ये एफ के इलेक्ट्रॉन है। ये अपने को नॉर्मली पता होना चाहिए, जिससे क्या होता है कि अपन इलेक्ट्रॉन किसी में भी फिल करेंगे किसी भी तत्व में तो थोड़ा सा इजी रहता है कि अष्टक कैसे पूरा कर सकता है, कैसा नहीं कर सकते, उसके लिए बेसिक है। अपन साथ साथ चलते रहेंगे तो उसमें पता चल जाएगा कि अपने को कैसे रिएक्टिविटी हुई, कैसे नहीं हुई, क्या किया क्या नहीं किया। अब मानते हैं अपन देखते हैं आगे ऑक्सीजन। आज तक अपन ने ऑक्सीजन खाली नाम सुना है, ऑक्सीजन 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 खाली श्वास लेने में काम आता है, बस इतना सा पता है अपने को, श्वास लेने में काम आता है। अब बच्चे लिख देते हैं O2। भाई आज तक अपन ने सोचा नहीं कि O2 ही क्यों होता है, O3 क्यों नहीं हुआ, O4 क्यों नहीं हुआ, O8 क्यों नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, वो देखना जरूरी है। ऑक्सीजन देखते हैं कितने नंबर पर आता है, अपन ने देखा था, ये देखो ऑक्सीजन आता है आठ नंबर पर, ऑक्सीजन आठ नंबर पर आता है, देखो ऑक्सीजन आता है आठ नंबर पर। अब अपने को बढ़ना है इलेक्ट्रॉन, कैसे क्या होता है, कैसे स्टेबिलिटी आएगी, कैसे इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे, कैसे अष्टक पूरा होगा, वो ध्यान से देखते हैं। ध्यान से देखते रहेंगे, बने रहेंगे। आपको कोई भी अगर दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में आराम से पूछ सकते हो, बता, हम है जो इसका भी रिप्लाई करेंगे। कोई भी क्वेश्चन होगा इससे रिलेटेड आप पूछिए, हम बताएंगे। ऑक्सीजन दो छः, दो कैसे के में, एल में कितने हो सकते हैं मैक्सिमम आठ, लेकिन छः कम तो आ ही सकते हैं, ज़्यादा नहीं आ सकते, छः। अब भाई साहब ये इसको हो गए छः इलेक्ट्रॉन, तो ये क्या अष्टक पूरा करना है, अष्टक पूरा करना है तो क्या करेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन कहीं से लेगा। अब यहाँ पे ले लेते हैं, देखो ऑक्सीजन एक दो तीन चार पाँच छः, ये ऑक्सीजन देखो एक दो तीन चार पाँच छः, इसके बाद है छः इलेक्ट्रॉन, एक साझा किया सात और आठ, इसकी अष्टक पूरा हो गया, हो गया अष्टक पूरा। इसकी अष्टक की बात करें, देखो इसका भी अष्टक पूरा हो गया, हो गया अष्टक पूरा। अष्टक पूरा करने के लिए ऑक्सीजन को कौन से दो बॉन्ड बनाने पड़े। अब ये दो बॉन्ड है कौन से, इसको कहते हैं सहसंयोजक सहसंयोजक बंध। अब क्यों दो दो बॉन्ड ही क्यों बनाया? क्योंकि इसके पास छह थे, एक साझा किया सात, एक और दूसरा साझा किया आठ, आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। सहसंयोजक बंध दो बन गए। पहले बंध को हमेशा सिग्मा कहते हैं, दूसरे बॉन्ड को हमेशा पाई कहते हैं। जब ट्रिपल बॉन्ड होगा तो भी तीन बंध होंगे, तो पहले को सिग्मा, दूसरे को पाई, तीसरे को भी पाई कहते हैं। अपन इसके बारे में और आगे देखेंगे, अपन तो थोड़ा सा नॉर्मल देखते हैं कि अष्टक पूरा करने के लिए वो क्या करता है, कैसे करता है। जैसे ऑक्सीजन, अब अपने को समझ में आ गया ओ डबल बॉन्ड ओ ही होता है। कई बार क्वेश्चन आता है ओ टू में कितने बंध क्रम, बंध क्रम को ही बंध की संख्या कहते हैं, कितने बंध क्रम पाए जाते हैं, तो अपन उसमें लिख देंगे दो। जो बंध होते हैं बंधों की संख्या तो दो पाए जाते हैं। कैसे पाए जाते हैं? अष्टक को पूरा करेगा, अष्टक को पूरा करने के लिए उसको दो बॉन्ड बनाने पड़ते हैं। और ऑक्सीजन एक परमाणु ये और एक परमाणु ये अलग अलग स्टेबल है नहीं, स्टेबल है नहीं तो मिलके उन्होंने स्टेबिलिटी प्राप्त कर ली तो अणु के फॉर्म में रह गया। और ऑक्सीजन है जो कि अणु के फॉर्म में, अणु के फॉर्म में ज्यादा स्थायी रहता है, ज्यादा स्थायी रहता है। अब बच्चे पूछते हैं कि सर ये कभी आप परमाणु बोल रहे हो, कभी आप अणु बोल रहे हो, ये क्या होता है? ऑक्सीजन या कोई भी परमाणु अकेला होता है तो उसको कहते हैं परमाणु। परमाणु मिलके क्या बनाते हैं? अणु। अणु मिलके क्या बनाते हैं? यौगिक। ये अपने को पता होना चाहिए। जो भी साइंस से रिलेटेड है, एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, उनको भी पता है ये चीज़। थोड़ा सा तो बेसिक है जो कि नाइन टेंथ में भी आता है, लेकिन अपन देख लेते हैं। कुछ परमाणु होंगे, परमाणु अकेला होगा तो वो परमाणु होगा, कुछ परमाणु मिलके अणु का निर्माण करेंगे और अणु है जो कि मिलके यौगिक का निर्माण करेगा। अब अपन देख लेते हैं कि ऑक्सीजन था, ऑक्सीजन का देख लिया। अब है जो कि अपन नाइट्रोजन का देखते हैं। नाइट्रोजन है जो कि कौन से बॉन्ड बनाते हैं, कितने बॉन्ड बनाते हैं, आपको देखना है ध्यान से, आप खुद ही बता दोगे। नाइट्रोजन कितने नंबर पर आता है? सात नंबर पर। क्या करें इसको, पहले के में दो हो गए, फिर उसके बाद पांच हो गए। चाहिए क्या? अष्टक को पूरा करना है। अष्टक को पूरा करने के लिए इसके क्या चाहिए? तीन इलेक्ट्रॉन और चाहिए। अब एक और नाइट्रोजन ले लेते हैं। ये देखो एक दो तीन चार पाँच, एक और नाइट्रोजन ले लिया, एक दो तीन चार पाँच। अब नाइट्रोजन परमाणु के फॉर्म में, परमाणु स्थायी है नहीं क्योंकि अष्टक पूरा है नहीं, परमाणु के फॉर्म में अष्टक पूरा है नहीं, तो ये क्या करेगा? अणु बनाएगा। अणु बनाएगा कौन सा? एन टू, जो कि स्थायी है। अब अपन क्या करें, ये कितने बॉन्ड बनाएगा? सिंगल बॉन्ड बनाता है, डबल बॉन्ड बनाता है, कभी कोई सिंगल बॉन्ड बना रहा है, कभी कोई डबल बॉन्ड बना रहा है। जैसे हाइड्रोजन देखते हैं, H two, hydrogen single bond hydrogen, क्योंकि हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होता है और के में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है, इसलिए सिंगल बॉन्ड बना लेता है। अब इसमें चाहिए अष्टक पूरा करना है, अष्टक पूरा करना है तो पांच इलेक्ट्रॉन तो है। उसके बाद देखो साझा करेगा छः सात आठ, इसने साझा करके नाइट्रोजन के अष्टक को पूरा कर लिया, इसने इसको साझा करके ये अष्टक को पूरा कर लिया, ऐसे करके इसका भी अष्टक पूरा हो गया, इसका भी अष्टक पूरा हो गया। और इस प्रकार की, इस प्रकार की बिंदु संरचना, बिंदु संरचना को लुईस बिंदु संरचना कहते हैं, क्योंकि ये लुईस साइंटिस्ट ने बताया था कि ये अष्टक को पूरा करने के लिए कैसे बॉन्ड बनाता है, कैसे सिंगल बॉन्ड बनेगा, कैसे डबल बॉन्ड बनेगा, कैसे स्टेबिलिटी आती है और अणु की मेन डॉट स्ट्रक्चर कौन सी होती है, उसके बारे में लुईस ने बताया था कि ऐसे बिंदु संरचना बना के और स्टेबिलिटी और स्ट्रक्चर पता लगा सकते हैं अपन। जैसे नाइट्रोजन के ट्रिपल बॉन्ड हो गए, हाइड्रोजन के सिंगल बॉन्ड होते हैं, कैसे पता चल गया कि हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन होता है। पहला कोष देखा के, के में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, के के लिए अष्टक रूल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, एल में आठ होते हैं, एल एम की बात करें तो अट्ठारह होते हैं। तो पहले वो अष्टक पूरा करेगा आठ, उसके बाद वो दस इलेक्ट्रॉन जब डी में जाएगा तो उसकी भी स्टेबिलिटी के बारे में बात होती है। अब अपन ने देखा कि लुईस संरचना, लुईस की बिंदु संरचना, कोई लुईस बिंदु संरचना कहते हैं। अगर कोई क्वेश्चन पूछे CO2 की लुईस बिंदु संरचना बनाइए, लुईस बिंदु संरचना बनाओ, अपन कर रहे थे अष्टक को पूरा करना है, अपन ने यही बात की थी कोई भी अणु है, कोई भी परमाणु है, कोई भी तत्व है, स्टेबिलिटी के लिए अष्टक को पूरा करता है। अष्टक को पूरा करने के लिए अपने बात की थी के एल एम एन में इलेक्ट्रॉन होते हैं, अष्टक को पूरा करने करते रहेगा और साथ में सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड बनते रहेंगे। अब अपन ने बात की थी कि ये लुईस बिंदु संरचना बनाएंगे तो अष्टक भी पूरा करते रहेंगे और साथ में एक डॉट स्ट्रक्चर जिससे इलेक्ट्रॉन शो करते रहेंगे, अष्टक पूरा होता रहेगा और सहसंयोजक को उप सहसंयोजक, आयनिक और हाइड्रोजन बॉन्ड ऐसे बनते रहते हैं, साथ में स्टेबिलिटी आती रहती है। अब इस लुईस बिंदु संरचना में देखें तो नॉर्मली ये जो कि सहसंयोजक और उप सहसंयोजक बंध बनते हैं, उप सहसंयोजक बंध हमेशा सहसंयोजक बंध बनने के बाद बनता है। अब बात करते हैं लुईस बिंदु संरचना बनाए कैसे। ये नॉर्मली ऐसे देखा जाता है कि टेंथ इलेवंथ में इलेवंथ में आ जाता है, लेकिन बच्चों को थोड़ा सा ये भूल जाता है कि वो अपन ने कैसा बनाई थी। क्वेश्चन जब भी आता है तो अपन कर नहीं पाते हैं। जैसे कार्बन है, कार्बन कितने नंबर पर आता है? छः नंबर पर। बाहरी को उसमें कितने इलेक्ट्रॉन? चार, क्योंकि ये छः नंबर पर आता है। अब इसमें लिया कौन सा जाता है? लुईस बिंदु संरचना के लिए पहले किसकी बात करेंगे? केंद्रीय परमाणु की।
केंद्रीय परमाणु। और केंद्रीय परमाणु कौन सा होता है? जो अकेला हो। नॉर्मली केंद्रीय परमाणु होगा ना, वो अकेला ही होगा, जो अकेला होता है वो केंद्रीय परमाणु होगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन अकेला है, और इसके बाद कार्बन में कितने इलेक्ट्रॉन? छह इलेक्ट्रॉन। तो इसकी बात करें तो दो और चार। अब इसकी बिंदु संरचना बनाते हैं। ये देखो चार इलेक्ट्रॉन बाहरी कोश में, जो भी लगे कि ऑक्सीजन एक इधर दे देते हैं, एक इधर दे देते हैं। ऑक्सीजन आता है आठ नंबर पर, आठ नंबर पर आता है तो बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन? दो और छः, तो बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन? छह इलेक्ट्रॉन। ये लो भाई साहब छह इलेक्ट्रॉन बना दिए। ध्यान से देखना, रटना नहीं है। कार्बन डाइऑक्साइड डबल, बच्चे सोचते हैं C single bond O, C single bond O, इधर बॉन्ड बना दिया, सिंगल बना दिया, डबल बना दिया, क्यों आ गया, कैसा आ गया, हमेशा रटता है, रटना नहीं है, अपने को देखना है कि ये बना कैसे। कार्बन के चार थे, चाहता क्या है? अष्टक को पूरा करना है, क्योंकि स्थायित्व चाहता है, हर कोई चाहता है स्टेबल हो जाऊं, स्थायित्व चाहता है। इसके लिए वो क्या करेगा? चार, ये हो गया पांच, ये हो गए छः, ये हो गए सात, ये हो गए आठ। ये कार्बन के आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए। ऑक्सीजन में छह इलेक्ट्रॉन थे, ये देखो आठ इलेक्ट्रॉन इसके भी पूरे हो गए। ये कार्बन में, ऑक्सीजन में छह इलेक्ट्रॉन थे, इसके भी पूरे हो गए। ये इलेक्ट्रॉन कार्बन के भी काउंट होंगे, ऑक्सीजन के काउंट होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन, ये बॉन्ड बने हैं साझा करने से। किसके साझा करने से? किसके साझा करने से? इलेक्ट्रॉन के साझा करने से ये बॉन्ड बना है, इलेक्ट्रॉन के साझा करने से। अब इलेक्ट्रॉन के साझा करने से कौन से टाइप का बॉन्ड बनता है? सह संयोजक बंध बनता है, सह संयोजक बंध बनता है। जिससे थोड़ा सा पता चला कि लुईस संरचना कार्बन डाइऑक्साइड की कैसे बनती है। ये होती है लुईस संरचना, और लुईस संरचना बनाने से अष्टक को पूरा करते गए, लुईस संरचना बनती गई, और अपन बात कर सकते हैं कि ऐसा बॉन्ड बनता है कार्बन डाइऑक्साइड में। लेकिन कैसे बना, क्यों बना, अपन ने देख लिया है कि ऐसे बना है। अब इसमें एक अपन ने बात की थी बंधों की, बंध जो अपन ने देख लिए थे, सहसंयोजक बंध, आयनिक बंध, उपसहसंयोजक बंध, हाइड्रोजन बंध, वांडरवाल बंध अपन ने देख लिए थे। लेकिन लुईस संरचना देखी, लुईस संरचना से पहले अपन ने देखा अष्टक को पूरा करने के लिए अपन कोई भी तत्व बंध बनाता है। मैं ऐसे नॉर्मली ऐसे कोर्स में देखा जाता है कि रासायनिक बंध के Camical Bonding के बारे में बताओ, जिसमें थोड़े से वो थ्योरी बता देते हैं, थोड़ा सा जितने में खत्म कर देते हैं। अपन बेसिक से शुरू करेंगे। बेसिक से शुरू करने से क्या होगा, बॉन्ड बनते कैसे हैं, अष्टक को कैसे पूरा करते हैं, स्थायित्व कैसे होता है, संकरण क्या है, वो देखेंगे। अपन बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, अभी अपन बात की थी। अब क्वेश्चन कैसे आता है, क्वेश्चन ये आता है, क्वेश्चन कार्बन डाइऑक्साइड की बिंदु संरचना क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड में संकरण क्या है।
कार्बन डाइऑक्साइड की संरचना क्या होगी, कार्बन डाइऑक्साइड की प्रकृति क्या है, अम्ल या क्षार। ये इस टाइप के अगर कोई भी कार्बन डाइऑक्साइड की बात बारे में बात होती है तो इस इस टाइप के क्वेश्चन आ सकता है। अपन ने तो सोचा तो कि सर Camical Bonding के बारे में बात कर रहे हैं तो बॉन्डिंग बॉन्डिंग कैसे होती है वो तो बता दीजिए, लेकिन उसके बाद ये इतने क्वेश्चन बन सकते हैं, इसका आंसर कैसे होगा, क्या होगा, विद लॉजिक देखेंगे अपन के इसके बीच में कॉन्सेप्ट क्या था। बिंदु संरचना देखी थी, carbon double bond carbon, carbon double bond carbon, छह इलेक्ट्रॉन कार ऑक्सीजन के थे, कार्बन के थे, ये बिंदु संरचना हो गई। ये हो गया कार्बन डाइऑक्साइड की बिंदु संरचना। अब बात आता है संकरण। संकरण क्या होता है? संकरण में क्या होता है, किसी भी तत्व के कक्षक, जो किसी भी तत्व में जो भी कक्षक हो गए, संकरण को पूरा करने के, अष्टक को पूरा करने के लिए एस के कक्षक, पी के कक्षक, तत्वों में होंगे तो कक्षक होंगे। अब जब अणु बनाता है, यौगिक बनाता है, तो दो तत्वों के संकरित कक्षक आपस में मिलेंगे और एक कक्षक आपस में मिलेंगे और एक कॉमन संकरित कक्षक बनाएंगे जिसकी ऊर्जा समान होगी, तो उसमें आएगा संकरण। अब संकरण कैसे निकाला जाता है, बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं, सर संकरण के लिए क्या क्या याद किया जाए, कैसे याद किया जाए, उसके बारे में अपन बात करेंगे। देखो अब बात करते हैं संकरण कैसे निकालते हैं। संकरण संकरण निकालना बहुत ही इजी है, बहुत ही इजी। एक क्वेश्चन पक्का ही मिलेगा ही मिलेगा आपको, संकरण किसे कहते हैं, संकरण क्या होता है, संकरण कैसे निकाला जाता है। अब संकरण निकालने के लिए अपने को कुछ भी नहीं देखना, एक तो देखना है सिग्मा बंध की संख्या ज्ञात करनी है, plus lone pair electron. Lone pair electron किसको कहते हैं, युग्मित इलेक्ट्रॉन। युग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या देखनी है बस अपने को। उसके बाद अपन संकरण निकाल पाएंगे। अब सिग्मा बंध की सिग्मा बॉन्ड किसे कहते हैं, जो सिंगल बॉन्ड होते हैं वो सिग्मा बंध हो गए। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें अपन, कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें, कार्बन डाइऑक्साइड में क्या हुआ, जैसे थोड़ा सा कलर चेंज कर लें क्या इसमें, चलो देखते हैं, कलर का देखना पड़ेगा, उसके बाद देखते हैं। अब इसमें संकरण की बात करते हैं, सिग्मा बंध और लोन पेयर इलेक्ट्रॉन। कार्बन में देखा, जैसे ये देखो, ये देखो, ये सिग्मा बंध, ये पाई बंध, ये सिग्मा बंध, ये पाई बंध। अब लोन पेयर इलेक्ट्रॉन क्या होता है, इस केंद्रीय परमाणु में ही देखना है, खाली केंद्रीय परमाणु में ही देखना है कि सिग्मा बंध कितने हैं और लोन पेयर इलेक्ट्रॉन कितना है। इस कार्बन की बात की, सिग्मा बंध तो ये रहे, इसके कोई ऊपर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन नहीं दिखाई दे रहे, तो सिग्मा बंधों की संख्या दो, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या जीरो।
बराबर काउंट कर दिए दो। इतना तो हर कोई निकाल ही पाएगा कि अगर स्ट्रक्चर अपने को बिंदु संरचना बनानी आती है तो कैसे किया जाए। अब दो हो गया, इसके लिए पहला तो हमेशा दे दो एस को, फिर बचे हुए दे दो पी को। एस में कक्षक होता है एक, कक्षक की बात करें एस में कक्षक होता है एक और पी में होता है तीन तक कक्षक होता है, तीन तक ले सकते हैं। तो दो है टोटल, तो पहला एस को दे दो और बचा हुआ एक पी को दे दो। तो संकरण कौन सा होगा इसमें? एसपी संकरण, एसपी संकरण हो गया किसमें? कार्बन डाइऑक्साइड में। ये नॉर्मली बच्चे सोचते हैं अरे भाई कार्बन डाइऑक्साइड का संकरण कैसे निकाले, क्या करें। अपने को कुछ सोचना, कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली स्ट्रक्चर बनाई, सिग्मा बंद काउंट किए और लोन पेयर इलेक्ट्रॉन काउंट किए, जिससे अपने को आंसर आ जाएगा। जिससे अपन कार्बन डाइऑक्साइड में संकरण क्या है पता चल गया है, एसपी संकरण है। अब एसपी संकरण तो है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड की संरचना क्या होगी वो देखते हैं। अपने को पता चल गया कि एसपी संकरण, अब संरचना कैसे निकालें। संरचना निकालने के लिए अपने को क्या है, थोड़ा जनरल चीजें पता होनी चाहिए। जैसे एसपी, ये संकरण इस इस टाइप के हो सकते हैं संकरण, SP, sp2, sp3, sp3d, sp3d2, sp3d3, इस टाइप के संकरण हो सकते हैं। अब नॉर्मली ऐसा है कि कंपटीशन एग्जाम हैवी है, एफएसओ का है, तो मान के चलो कि छोटे छोटे क्वेश्चन तो देगा नहीं कि एसपी संकरण बताओ, sp2 संकरण बताओ, इसकी स्ट्रक्चर बताओ, ये तो देगा नहीं, कुछ कॉम्प्लिकेशन भी क्रिएट करेगा वो। अब इसमें क्या हुआ, एसपी संकरण हुआ, इसकी संरचना कौन सी हो गई, रेखीय। इसमें रेखीय संरचना हो गई, तो रेखीय संरचना कैसे होती है, ऐसे होगी रेखीय संरचना। इसमें बंद कोण कितना होगा, 180 डिग्री। इसमें बंद कोण कितना होगा, 180 डिग्री। अब बात करते हैं sp2। sp2 की देखो नॉर्मली क्या हुआ था, sp एक s और एक p। sp2 में कितने, तीन जने हैं, तीन जने हैं तो कौन सी संरचना होगी, त्रिकोणीय, या कह सकते हैं ट्राइगोनल, ट्राइगोनल लीनियर। इसमें हिंदी और इंग्लिश मीडियम के बीच की दोनों टर्म में अपन साथ में यूज लेंगे, जिससे ये कंफ्यूजन नहीं होगा कि हिंदी मीडियम कैसे करें, इंग्लिश मीडियम कैसे करें, अपन दोनों टर्म में साथ में यूज लेंगे। त्रिकोणीय, त्रिकोणीय संरचना कैसे होगी, ऐसा संरचना होगी त्रिकोणीय। अब इसके बीच का कोण कितना होगा, 120 डिग्री, 120 डिग्री कोण होगा। अब बात आती है sp3 अगर संकरण हो तो कौन सी संरचना होगी, चतुष्फलकीय, चतुष्फलकीय टेट्राहेड्रल कहते हैं जिसे, टेट्राहेड्रल। इसमें बंद कोण कितना होगा, एक सौ नौ पॉइंट टू एट, एक सौ नौ पॉइंट अट्ठाईस। अब बात आती है sp3। अब ये चार चीजें थी, जैसे चतुष्फलकीय स्ट्रक्चर थी, चतुष्फलकीय स्ट्रक्चर कैसे होती है वो देख लेते हैं अपन।
ये ऐसी डायमंड की तरह कह सकते हो, डायमंड की तरह स्ट्रक्चर होती है चतुष्फलकीय संरचना, जिसमें बंद कोण होता है एक सौ नौ पॉइंट अट्ठाईस। अब बात आती है S P three, S P three D two और S P three D three की। बच्चे स्ट्रक्चर याद करते हैं, याद करने के बाद भूल जाते हैं, इसको कैसे याद किया जाए वो देखते हैं। S P three D, P के तीन, एस के एक और डी के एक, तो टोटल हो गए पाँच। <coughs> एस पी थ्री के बाद में जो भी अगर ऐसे कुछ भी आए तो काउंट कर लो। काउंट करने के बाद जितने भी आते हैं दो को अलग कर दो। दो को अलग किया तो कितने हो गए, तीन, पाँच थे, पाँच में से दो को अलग कर दिया तो तीन, तीन से कौन सी संरचना बनती है, त्रिकोणीय। और एक ऊपर लगा दो हमेशा और एक नीचे लगा दो, तो इसकी संरचना कौन सी हो जाएगी, ऊपर है जो कि जिससे अपन अगर ऐसे मिलाएंगे तो बन गया पिरामिड, नीचे भी देखेंगे तो बन गया पिरामिड। तो ये तो थी त्रिकोणीय और ये सेंट्रल एटम, तो ये कौन सी संरचना बन गई, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, द्विपिरामिडीय, इसको कहते हैं ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, बाइपिरामिडल। जैसे स्ट्रक्चर को रटना नहीं है कि एस पी थ्री डी की स्ट्रक्चर है जो कि त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय होती है, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय होती है, कुछ भी नहीं करना अपने को। जैसे एस पी थ्री के कितने पांच हुए, पांच में से दो को हटा लिया, तीन, तीन से कौन सी स्ट्रक्चर बनेगी, हमेशा त्रिकोणीय बनती है, एक ऊपर टंगा दो और एक नीचे टंगा दो, हो गया त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय। अब बात करते हैं ये, इसमें कितने हो गए, एक, तीन और दो, तीन दो पाँच और एक छः, छः में से वही एक सिस्टम, छः थे, छः में से दो हटा दो, दो हटाने पर बस क्या बचा, चार, चार से क्या बनती है, वर्ग, चार से वर्ग बनता है, ये लो वर्ग बन गया, और वर्ग बन गया तो एक ऊपर टंगा दो और एक नीचे टंगा दो, ऊपर पिरामिड बना दो, ये लो ऊपर पिरामिड बना दिया, एक नीचे पिरामिड बना दो, ये लो बना दिया, तो इसको क्या कह सकते हैं, वर्ग द्विपिरामिडीय। और इसी वर्ग द्विपिरामिडीय को ही क्या कहते हैं, अष्टफलकीय। अष्टफलकीय संरचना, मतलब अष्टफलकीय संरचना को ज्यादा यूज दिया जाता है, मतलब एस पी थ्री डी की संरचना कौन सी हो गई, अष्टफलकीय, अष्टफलकीय संरचना। अब बात आता है S P three D three की, इसमें कितने हो गए, सात, पी के तीन, डी के तीन और एस का एक, सात हो गए, तो इसमें फिर दो अलग कर दो, बचे कितने, पांच, पांच से कौन सी स्ट्रक्चर होती है, पंचफलकीय, पंचफलकीय, ये लो भाई पंचफलक बना देते हैं। उसके बाद एक ऊपर दे दो और एक नीचे दे दो, जिससे क्या होगा, एक ऊपर पिरामिड बना दो और एक नीचे पिरामिड बना दो, तो इसकी स्ट्रक्चर हो गई पंचफलकीय द्विपिरामिडीय, द्विपिरामिडीय। ये होता है स्ट्रक्चर। अगर किसी की भी स्ट्रक्चर अगर पता करनी है अपने को तो ऐसे स्ट्रक्चर अपन को ज्ञात कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं। जैसे अभी मैंने क्वेश्चन दिया था CO2 में संकरण क्या है, अपन ने पता लगा लिया sp। अब बात आती है CO2 की संरचना क्या है। CO2 की संरचना अपन ने देख लिया। sp की संरचना कौन सी होती है, दो है तो लीनियर और रेखीय, तो इसकी संरचना हो गई रेखीय संरचना। अगर इसके बाद में कोण की बात करें तो इसमें कोण कितना होगा, 180 डिग्री का, 180 डिग्री का। अब बात आती है CO2 की प्रकृति क्या है। जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड तो अपन सांस बाहर निकालते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड आती है, अंदर डालते हैं और ऑक्सीजन आती है। अब अपने को ये नहीं पता चलता कि कार्बन डाइऑक्साइड की प्रकृति कौन सी है, अम्लीय क्षारीय, मतलब अपन या तो अम्ल अंदर डाल रहे हैं या अम्ल बाहर निकाल रहे हैं। आज तक अपन ने अभी कभी तो फील ही नहीं किया ये, तो ध्यान से देखते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड पहले तो देखते हैं कार्बन क्या है, उसके बाद देखेंगे ऑक्साइड। कार्बन जब देखते हैं तो वो होती है अधातु। कार्बन क्या है, अधातु। अब आप सोचोगे सर ये कैसे याद किया जाए, अपन इसके लिए भी अपन थोड़ा सा आगे जब पीरियोडिक टेबल या टेबल से रिलेटेड बात करेंगे तो अपन देखेंगे कि आवर्त सारणी में जब ऐसे देखते हैं, ऐसे एक लाइन, लाइन आती है उपधातु की, जो धातु और अधातु दोनों होते हैं, मेट-, मेटलॉइड के कहते हैं। ये धातु हो गई, ये अधातु हो गए, और कार्बन आता है करीबन यहाँ, तो ये हो गई अधातु। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, धातु के ऑक्साइड तो हमेशा होता है क्षारीय और अधातु के ऑक्साइड होता है हमेशा अम्लीय। अब यहाँ पे कार्बन क्या है, अधातु, अधातु है तो इसके ऑक्साइड कौन सी प्रकृति के हो गए, अम्लीय। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अम्लीय प्रकृति। मतलब अपन जो कार्बन डाइऑक्साइड जो बाहर निकालते हैं अम्लीय प्रकृति की होती है। बच्चे तो सोचते हैं कि अरे आज तक तो हमने सर खाली, आ, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने के काम किया है, कैसे कि इसमें अम्लीय है क्षारीय है, कभी इतना ज़्यादा लोड ही लिया नहीं, क्योंकि ठीक है अपन इतना क्वेश्चन लिया नहीं, कि इतना अपने को किसी ने बताया नहीं, तो अपने को पता भी नहीं चला कि कार्बन डाइऑक्साइड भी अम्लीय है क्या, ये भी अपने को पता नहीं चला। अब एक और चीज़ बताता हूँ कि जैसे अपने को कोई टांटिया या बिच्छू या कोई भी कह सकते हो चिंटी खा गई, चिंटी या आंट बाइट हुआ, चिंटी या आंट या टांटिया जो भी कह सकते हो, वो अगर अपने को खा गया, खा गया तो वो क्या करता है, अम्ल सिक्रेट करता है। इसका आगे अपन और आगे डिस्क्राइब करेंगे, अम्ल सिक्रेट करता है, अम्ल स्रावित करता है, कौन सा, HCOH, formic अम्ल, फार्मिक अम्ल। ऐसा नहीं है कि अपने को खाली पढ़ना है, सीखना है, रोज ऐसे होना चाहिए कि आज तो अपनी क्लास ली, दो या तीन चीजें ऐसी पढ़ी कि आज तक जिंदगी में अपने को तो पता ही नहीं थी, वो चीजें होनी चाहिए। अब ये था फार्मिक अम्ल। कहते हैं चिंटी खाने के बाद, टांटिया खाने के बाद भयंकर जलन होती है, लेकिन अब इसको कैसे किया जाए, अपन डॉक्टर की तरफ भागते हैं। हमारे हॉस्पिटल में ना बहुत सारे पेशेंट आते हैं कि सर ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, लेकिन उनको अगर थोड़ा सा Chemistry का ज्ञान होता ना तो वो अपना आप ही ठीक कर लेते। क्या हुआ, ये फार्मिक अम्ल है। अब अपने को पता ही है, नाइन टेंथ में भी पता ही है कि अम्ल की क्षार से क्रिया करा दो, उदासीनीकरण की क्रिया हो जाएगी, उदासीन अगर ये हो जाएगा तो अपनी जो जलन है वो भी ठीक हो जाएगी। फिर अपन क्या करते हैं, और कुछ नहीं करो, क्षार, क्षार से इसकी क्रिया करा दो, क्षार से क्रिया करा देंगे तो ये सही हो जाएगा। लेकिन क्षार कहाँ से लाए सर हम, हमारे पास क्षार कौन सा है कौन सा नहीं, हम तो सर इतना याद नहीं रखते। तो फिर क्या करते हैं, घर वाले कहते हैं लोहा होता है पुराना लोहा, पुराना लोहा कोई भी, उसको रगड़ लो जिससे सही हो जाता है। अपन सोचते हैं यार लोहे के अंदर में से कोई दवाई निकली क्या भाई, दवाई तो निकली नहीं, लेकिन ये सही कैसे हो गया। अब बात करते हैं, अपन ने जो कॉन्सेप्ट देखा तो लोहा क्या है, धातु। जंग लगने पर क्या होता है, धातु के ऑक्साइड बनते हैं, जिसे कहते हैं जंग लगा लोहा, F E two O three dot X S two O, इसको कहते हैं जंग लगा लोहा, जंग लगा लोहा। ये कौन सी प्रकृति होगी, धातु के ऑक्साइड तो आपको पता है क्षारीय प्रकृति के होते हैं, इसलिए जो जंग लगे लोहे को या लोहा, पुराना लोहा जो भी आप रगड़ते हो, अम्ल से क्रिया करके उदासीन कर देता है और टांटिया खाए हुआ चिंटी खाई भी सही हो जाती है, मधुमक्खी खाई भी सही हो जाती है। अपने को लगता है यार रगड़ तो लिया, ये कोई दवाई निकली क्या इसमें से, कुछ दवाई निकली नहीं, फिर भी सही कैसे हो गया? ये सही Chemistry के कारण हुआ है, अपने को कुछ पता ही नहीं था क्या हो क्या रहा है, लेकिन Chemistry के कारण सही हो गया। अब आपको पता चल गया ना कि ये लोहे में से जो जंग लगी हुई होती है ऊपर की लेयर बहुत हल्की होती है, जैसी करेंगे तो जंग लगा लोहा उसमें जाएगा और अपन ठीक हो जाते हैं, इसलिए वो सही हो जाता है। अपन ने देख लिया कार्बन डाइऑक्साइड की प्रकृति क्या है, अम्ल या क्षार देखा तो अम्लीय प्रकृति हो गई। क्यों? क्योंकि धातु के अधातु के ऑक्साइड, अधातु है, अधातु के ऑक्साइड हमेशा कौन सी प्रकृति के होते हैं, अम्लीय, अम्लीय प्रकृति के होते हैं। इसमें अपन ने क्या है, थोड़ा सा एक जनरल देखा है, अपन और भी आगे बात करेंगे कि इसमें संकरण क्या हुआ, कैसे हुआ, लेकिन अपने को जनरल चीजें पता होनी चाहिए कि हुई क्या ये। इसमें अपन ने देख लिया कार्बन डाइऑक्साइड की लुईस संरचना देख ली। अब अगर इसके बाद अपने को संकरण निकालना है तो सिग्मा बंध की संख्या ज्ञात करनी है खाली, और उसके बाद लोन पेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्ञात करनी है। सिग्मा बंध देखा कि इसमें दो सिग्मा बंध है, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, पाई बॉन्ड को काउंट करेंगे नहीं, तो दो सिग्मा बंध हो गए, दो सिग्मा बंध हो गए, तो इसमें देखो दो तो ये हो गए और युग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या जीरो है तो टोटल हो गई दो। तो संकरण कौन सा हो गया, एक एस और एक पी, तो संकरण हो गया एस पी।
इसके बाद देखा कि एसपी संकरण होगा, एसपी के संकरण के बाद इसकी स्ट्रक्चर कौन सी होगी, रेखीय। इसमें कौन पूछे तो कौन सा होगा, 180 डिग्री का। अब बात करते हैं, कई बार बच्चे तो इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर हमें तो डॉट स्ट्रक्चर भी नहीं बनानी आती, बाई चांस पेपर में हम डॉट स्ट्रक्चर बनाएंगे तो, तो टाइम निकल जाएगा, इतना तो टाइम होता ही नहीं है। थोड़ा और कोई शॉर्ट ट्रिक ऐसे बताओ कि जिंदगी में कभी भूलना ही नहीं, उसके लिए क्या किया जाए वो देखते हैं अपन। <coughs> देखो अब देखो, एक तो दे दी कार्बन डाइऑक्साइड, एक दे दिया जल, एक दे दिया एच टू एस फोर, कुछ भी कुछ भी आपको जो भी याद आए उसमें संकरण निकालना है, संकरण निकालना है। संकरण निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, लुईस संरचना बनाओ पहले तो, लुईस संरचना बनाओ, उसके बाद सिग्मा बंध काउंट करो, सिग्मा बंध plus lone pair electron count करो, आप संकरण निकाल सकते हो। ये तो एक तरीका था, एक बेसिक है, बेसिक तो अपन को चलना ही पड़ेगा। लेकिन अपन क्या करेंगे, देखते क्वेश्चन का आंसर आ जाए वो कैसे किया जाए। इसके लिए क्या करो कि जितने भी बाह्य कक्ष में, बाह्य कक्ष में इलेक्ट्रॉन की संख्या का योग कर लो, इलेक्ट्रॉन की संख्या का योग कर लो। कर लिया भाई सर, इतना तो कर ही लेंगे। कैसे कर लें, कार्बन डाइऑक्साइड था, कार्बन के बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन, कार्बन आता छह नंबर पर, छह नंबर पर आता है तो पहले तो दो और चार, बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन, चार, सर ये लो चार ले लियो, ले लिया। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो कि कितने नंबर पर, आठ, बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन, छह, छह है तो वही कितने ऑक्सीजन, दो, छह दूनी बारह, ये लो बारह, बारह और चार सोलह, ये लो सोलह। अब करना क्या है, टोटल इलेक्ट्रॉन कर लिया अपने, कार्बन के तो थे चार, ऑक्सीजन के थे आठ, सॉरी छह, छह इंटू दो किया था हो गए बारह, इतना तो अपने को पता चल गया। अब क्या है, सोलह हो गए। अब क्या करें सर इसका, सोलह हो गए ना, तो सोलह में आठ का भाग दे दो, कितना आंसर आ गया, दो। एक हमेशा एस को दे दो, तीन तक पी को दे सकते हैं, ये लो संकरण आ गया। सर ये ठीक है ना, अपने को तो लुईस डॉट स्ट्रक्चर भी नहीं बनानी पड़ी और संकरण भी आ गया। ऐसे ही और भी कर सकते हैं अपन। अब देखो एच टू ओ ले लो, लेकिन इसमें ये ध्यान रखना है रूल, ये स्टार लगा लो, इसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन की संख्या का योग करना है, इलेक्ट्रॉन संख्या का योग करना है बट्टे आठ करना है, इतना सा ध्यान रखना है। लेकिन इसमें एक और चीज है नोट, यदि इफ यदि इलेक्ट्रॉन की संख्या का योग आठ या आठ से कम हो, आठ या आठ से कम हो तो आठ का नहीं दो का भाग देते हैं, दो का भाग देते हैं।
जिंदगी में कभी भी संकरण गलत नहीं होएगा, संकरण हमेशा सही होगा और संकरण का आंसर भी सही आएगा। ये रूल लिख लो, याद रख लो, हमेशा याद रहना चाहिए। नींद से उठा के भी पूछ ले तो ये इसका कैसा होता है, अपने को ये रूल पता होना चाहिए। एक तो ये रूल हो गया, एक है जो कि सिग्मा बंध काउंट कर लो और एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन काउंट कर लो, ऐसा कर लो। एक रूल ये हो गया, दूसरा रूल ये हो गया, ये रूल याद रख लो, कभी भी संकरण गलत होगा ही नहीं। अब निकालते हैं एच टू ओ का। ये लो भाई साहब एच टू ओ, मैंने कहा था अपन लुईस संरचना भी बना के देख लेते हैं और शॉर्टकट ट्रिक भी देख लेंगे। लुईस संरचना देखा, ऑक्सीजन सेंट्रल एटम है। ये लो भाई साहब छह इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन में, बाहरी कोष में छह इलेक्ट्रॉन होता है क्योंकि ऑक्सीजन जो कि आठ नंबर पर आता है, आठ नंबर पर आता है तो दो और छः, एक हाइड्रोजन से बॉन्ड बनाया सात और एक हाइड्रोजन से बॉन्ड बनाया आठ। ठीक है भाई साहब, अब इसमें सिग्मा बंध कितने, दो। चलो भाई सिग्मा बंध अपने को तो संकरण निकालना है, सिग्मा बंध कितने, दो, प्लस लोन पेयर इलेक्ट्रॉन जिसको कहते हैं युग्मित इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का जोड़ा, युग्मित इलेक्ट्रॉन कितने जोड़े, एक जोड़ा ये रहा, एक जोड़ा ये रहा, कितने हो गए दो, तो दो ही सिग्मा बंध और दो ही लोन पेयर इलेक्ट्रॉन, टोटल कितने हो गए चार। पहला हमेशा किसको देते हैं एस, पी को कितने तक दे सकते हैं, तीन तक, क्योंकि तीन ही कक्षक होता है, तीन से ज्यादा होता नहीं है। एस पी फोर कभी नहीं होता, एस पी थ्री होता है। एस पी थ्री हो गया, S P three, S P three से संरचना कौन सी हो गई, चतुष्फलकीय, चतुष्फलकीय। अब बात करते हैं सर स्ट्रक्चर तो कई बार भूल जाते हैं हम, हमें याद ही नहीं रहती, क्या करेंगे। चलो भाई इसका भी इलाज करना पड़ेगा, पेपर में कोई भी चीज़ गलत तो होनी ही नहीं चाहिए, अपना तो एक ही लॉजिक है, क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होना चाहिए, चाहे तो थ्योरेटिकल पेपर आ जाए चाहे तो न्यूमेरिकल आ जाए। चलो भाई हाइड्रोजन के बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन, एक, क्योंकि एक नंबर पर आता है, एक, एक इंटू दो प्लस ऑक्सीजन कितने नंबर पर आता है, आठ, आठ आता तो पहले दो, फिर उसके बाद बाहरी कोष में छः, तो काउंट कर लेते हैं कितने हो गए, छः, एक ही ऑक्सीजन है तो इसलिए छः हो गए, दो इंटू दो प्लस छः आठ। अब इसमें आठ का भाग मत दे देना, इसमें भाग होगा दो का, आठ बट्टे दो कितने आ गए चार, चार से पहला एस, बचे हुए तीन पी, एस पी थ्री। मैंने कहा था आठ या आठ से कम हो तो दो का भाग जाएगा, लेकिन सोलह या सोलह से ज्यादा जब भी हो तो आठ का भाग जाएगा, हमेशा आंसर सही आएगा। एस पी थ्री संरचना कौन सी हो गई, चतुष्फलकीय। इसमें लोन पेयर इलेक्ट्रॉन के कारण थोड़ी संरचना में वेरिएशन आता है, अपन आगे बात करेंगे संकरण के बारे में <coughs> और भी बात करेंगे। तो अपन ने थोड़ी जनरल चीजें देखी, क्या क्या देखी, संकरण का एग्जाम्पल देख लिया, एच टू के कैसे होता है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, H two S O four, H two S O four, ये तो इसको कहते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल।
सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक अम्ल, इसे यही अम्लों का राजा कहते हैं, अम्लों का राजा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा यूज लिया जाता है, हर जगह काम आ जाता है ये। अब इसमें संकरण पूछ लेते हैं। अब भाई साहब लुईस संरचना तो कईयों को आती है, कईयों को नहीं आती। जिसको नहीं आती वो सीख लेते हैं, जिसको आती है वो देख लो। सल्फर कितने नंबर पर आता है? सोलह नंबर पर। ये लो भाई साहब सोलह, सोलह नंबर पर है तो दो, आठ, दस हो गए और एक और छः ये रहा। तो बारी कोष में छः इलेक्ट्रॉन, सर ये भी ठीक है, समझ में आ गया। एक इलेक्ट्रॉन ये रहा, एक इलेक्ट्रॉन ये रहा, एक भाई साहब ऑक्सीजन इधर दे देते हैं, एक ऑक्सीजन इधर दे देते हैं। अब दो ऑक्सीजन तो हो गए, दो हाइड्रोजन हो गए, ऑक्सीजन दो और रह गए। ये लो भाई साहब दो ऑक्सीजन इधर और दे देते हैं, इधर भी एक दो ऑक्सीजन दे देते हैं। अब यहाँ पे इसने सल्फर के छः थे, आठ हो गए, ऑक्सीजन के छः थे, आठ हो गए, हाइड्रोजन के एक थे, दो हो गए, सब पूरा है। अब सहसंयोजक बंध बन गए। ये कौन से बंध है? सहसंयोजक। जब सहसंयोजक बंध बन जाते हैं तो क्या बनता है? उप सहसंयोजक। सल्फर के ये दो इलेक्ट्रॉन सीधे जाएंगे ऑक्सीजन के पास। ऑक्सीजन के पास कितने थे? छह, कितने हो गए? आठ। ऑक्सीजन ने खाली लिए हैं, दिए कुछ नहीं है, साझा नहीं हुआ है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन दिए हैं। और एरो वाला जो भी बॉन्ड होता है तो उसको कहता है उप सहसंयोजक बंध, उप सहसंयोजक बंध। और इसमें भी देखो ये दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दे दो, ये हमेशा बनता है उप सहसंयोजक बंध बनता है हमेशा सहसंयोजक बंध के बाद। ये भी कौन सा बंध है? उप सहसंयोजक बंध। अब ये उप सहसंयोजक बंध भी सिग्मा में काउंट होता है, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा। तो इसमें सिग्मा बंध की संख्या कितना? सिग्मा बंध प्लस लोन पेयर इलेक्ट्रॉन, किसमें? केंद्रीय परमाणु में हो रहा है, खाली बात केंद्रीय परमाणु में होगी। सिग्मा बंध कितने? चार, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन कितने? जीरो, चार। तो संकट कौन सा हो गया? एस पी थ्री। ये हुआ आंसर। और इसकी एस पी थ्री की संरचना अपने को पता ही है, चतुष्फलकीय। अब बात आई कि सर ये लुईस संरचना तो थोड़ी डेंजर है, अब ये कई बार तो याद होती है, कई बार याद नहीं होती, तो क्या करें? एच टू एस ओ फोर की देखा, लुईस संरचना अपन ने देख ली कि एक ऐसे होगा और एक ऐसे होगा। अब बात करें सर लुईस संरचना बनाए बिना कैसे आंसर करें? ये लो भाई बिना भी कर लेते हैं। एच टू एस ओ फोर है, हाइड्रोजन के बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन? एक, एक इंटू दो, दो हाइड्रोजन इसलिए दो कर दिया। सल्फर के बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन? छह, दो आठ छह, तो बाहरी कोश में खाली छह इलेक्ट्रॉन। प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन? छह, छह इंटू चार, दो बार है, चार बार है, इसलिए छह इंटू चार, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे सिक्स प्लस टू, छः दो आठ और ये बत्तीस। अब बत्तीस में भाई साहब आठ का भाग दे दो, सॉरी ये बत्तीस, बत्तीस में आठ का भाग दिया कितनी बार हुआ, चार बार। ये लो एक एस, ये लो पी थ्री, ये लो। जिंदगी में कभी भी संकरण गलत नहीं होगा, क्योंकि अपन लुईस संरचना से भी बना सकते हैं और सीधा इलेक्ट्रॉन काउंट करके भी बनाया जा सकता है। ये होता है संकरण। संकरण का एक क्वेश्चन पक्का आता ही है, क्योंकि भले से Camical Bonding दे दो या इनऑर्गेनिक Chemistry में कुछ भी कह दो, हमेशा संकरण आता ही है। और संकरण को अपने को देखते ही आंसर निकाल देना चाहिए कि ये आंसर ऐसा होगा, तो अपन ऐसे संकरण निकाल सकते हैं। इससे रिलेटेड आपको कोई भी चीज़ें, कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन आए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालना, जिससे हम देख सकें कि इसका भी आंसर कैसे होगा। बस हम तो खाली जो बच्चे जो कि कोई भी कोर्स ले नहीं पाते हैं, जो एफर्ट कर अफोर्ड कर नहीं पाते हैं, तो हम तो उसके लिए निःशुल्क कोई भी ये सोच रहे हैं कि चलो वो भी तैयारी कर सके, कैसे तैयारी कर सके। अपने का सिर्फ एक ही मकसद है कि Chemistry में किसी को कोई भी प्रॉब्लम ना आए, और कोई भी चीज़ है जो कि अपने को अगर ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में आराम से डालना। हम तो सिर्फ ये चाहते हैं खाली एक लाइक करें, सब्सक्राइब करें, Garud Prakashan का जो भी चीज़ कोई भी आपको चीज़ प्रोवाइड करे जाती है तो आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दीजिए। हमें और कुछ नहीं चाहिए, हमें खाली सपोर्ट दीजिए, हम आपको इसको इसके बारे में भरपूर जानकारी देंगे और भरपूर आपका मन फ़ायदा करेंगे और आपको हर चीज़ अवेलेबल करवाएंगे। Thank you.